Hello everyone, welcome back to shape up your life. हम किसी ऐसी दुनिया में नहीं रहते हैं जिसमें हर रोज़ बस सब कुछ परफेक्ट ही होता हो, और हम कितने भी एनर्जेटिक क्यों ना हो, कभी भी परफेक्ट नहीं हो सकते। बट सब कुछ परफेक्ट करेंगे हम कल से, ये सोच के जब हम रात को सोने जाते हैं तो नींद की जकड़न में परफेक्ट वर्ड ही कहीं फेड होने लगता है। और मान लो सुबह नींद ही लेट खुली तो बस तब तो फिर सब कुछ वैसा ही होता है जैसा रात को सोच के हम बिल्कुल नहीं सोए थे। और कोई प्लान हाथ में ना हो तो सिचुएशन और भी वर्स्ट हो जाती है। तो ये लाइफ है, यहाँ सिर्फ सोचने भर से कुछ नहीं होता। जब लाइफ बहुत ज़्यादा बिजी हो जाए, लाइफ में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ने लगें, तो छोटे-छोटे स्टेप्स के साथ हमें अपने दिन को ज़्यादा प्रोडक्टिव और परफेक्ट बनाने की कोशिश स्टार्ट कर देनी चाहिए। लेकिन हमेशा याद रखें, ये एक ऐसी कोशिश है जो हमें पूरी लाइफ करनी है, जिसमें कभी कुछ परफेक्ट हो जाएगा तो कभी कुछ नहीं। बट किसी भी चीज़ को लेके गिल्ट में रहने की कोई ज़रूरत नहीं। ये वीडियो सभी बिगिनर्स homemakers के लिए है जिन्हें सब कुछ हेड टू टो सीखना है। नया घर, नए लोग और नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। सो अगर आपने बाय चॉइस होम मेकर बनना डिसाइड किया है, सब कुछ परफेक्टली मैनेज करना चाहती हैं, तो सबसे पहले आपको अपने लिए एक schedule बनाना है। उसके बाद उसी के बेस पे आप डेली एक to do list भी बनाएंगी। I know सबकी प्रायोरिटीज़ डिफरेंट होती हैं, तो सबकी लिस्ट भी डिफरेंट ही होगी। आज की वीडियो में मैं आपको अपनी एग्जांपल के थ्रू टाइम मैनेज करना बताऊंगी, जिसमें आपको अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंजेस करने होंगे। एक क्वेश्चन जो आपके मन में आ सकता है कि डेली के वही काम हैं, पता है कि रोज़ यही सब करना है, तो फिर लिस्टिंग करने का क्या यूज़ है? तो इसका जवाब मैं आपको बिल्कुल नहीं देने वाली। 21 डेज़ आप ये ट्रायल करेंगे और उसके बाद आप खुद मुझे कहेंगे कि अब तो वो काम भी होने लगे जो कई महीनों से पेंडिंग था। काम तो हम सभी करते हैं, बट एक टाइम फ्रेम के अंदर काम को ख़त्म करना ही टाइम management कहलाता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए सीधे पॉइंट पे आते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने लिए इस तरह का एक Sample schedule बनाना होगा जिसमें वो सब काम लिखे होंगे जो आप डेली करते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि उन कामों के साथ आप अपने आप को एक टाइम लिमिट देंगी। अपने पूरे दिन को चार पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, morning routine, afternoon routine, evening routine and night routine. Morning routine में वो सारे काम आएंगे जो सुबह फ्रेशअप होने से लेके दोपहर के 12 बजे तक आप करती हैं। सुबह के पहले दो घंटे आपको उन कामों के लिए रखने हैं जो आपको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगते हैं, और मेरे लिए मेरी हेल्थ से इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं। वैसे तो मेरी मॉर्निंग सुबह पाँच बजे से पहले पहले हो जाती है। फ्रेशअप होने के बाद मैं अपना कुछ टाइम छत पे बिताती हूँ, ये मेरे बहुत से फॉलोअर्स जानते हैं। और एक्चुअल में रूटीन शुरू होती है फाइव थर्टी। तो चार ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो सुबह फाइव थर्टी से लेके सेवन थर्टी तक मैं ख़त्म करती हूँ, जिसमें सबसे पहला काम है लेमन वाटर पीना एज यूजुअल। उसके बाद स्टफ़ी को वॉक पे लेके जाना और वॉशिंग मशीन का लोड लगाना जिस दिन मुझे लगाना होता है।
उसके बाद मेरी एक्सरसाइज रूटीन और सेवन थर्टी तक हर हाल में मुझे ये काम ख़त्म करने होते हैं। अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो डेफिनेटली आपकी प्रायोरिटीज़ अलग होंगी। आप अपने सुबह के पहले दो घंटे उसके हिसाब से ही सेट करें। एक्सरसाइज करने के बाद यानी कि सेवन थर्टी मैं अपने रूम में आ जाती हूँ। दस मिनट में वहाँ पे रिलैक्स करती हूँ और उसके बाद मैं अपने रूम की डस्टिंग करती हूँ। नॉर्मली मेरा क्लीनिंग पार्ट कुकिंग करने के बाद ही शुरू होता है, लेकिन अपने रूम की डस्टिंग करने के पीछे एक रीज़न ये है कि कुलदीप जी अर्ली मॉर्निंग चार बजे को डाउन जाते हैं और उसके बाद आके वो एक डेढ़ घंटा रेस्ट करते हैं। तो मैं अपने रूम की डस्टिंग उस टाइम नहीं कर सकती जिस टाइम वो रूम में सो रहे होते हैं, तो इसीलिए ये काम मैं पहले ही ख़त्म कर लेती हूँ। सेकेंड चीज़ ये भी, जब मैं अपनी मॉर्निंग रूटीन ख़त्म करके वापस अपने रूम में आऊँ तो मुझे मेरा रूम बिल्कुल नीट एंड क्लीन लगे। उसके बाद eight to nine breakfast ready करना और ब्रेकफास्ट करना, उसके बाद अपने मल्टीविटामिन्स लेना। ये एक नॉर्मल चीज़ हो सकती है, लेकिन मल्टीविटामिन्स मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इसे अपनी लिस्ट में भी मेंशन करती हूँ। अगर आप अपने सारे मील्स प्री प्लान करते हैं तो ब्रेकफास्ट रेडी करना और ब्रेकफास्ट करना दोनों के लिए एक घंटा बहुत ज़्यादा है। बट आप नोटिस करेंगे कि मेरी पूरी लिस्ट में हर काम के लिए मैंने एक्स्ट्रा टाइम रखा है ताकि बिना इरिटेट हुए सभी काम टाइमली कंप्लीट हो सकें। और आपकी लिस्ट का फ्लेक्सिबल होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नौ से दस प्रिपेयर लंच और क्लीन किचन। ब्रेकफास्ट बनाने के साथ साथ ही मैं लंच की तैयारी भी शुरू कर देती हूँ और उसके बाद वही डिशेस क्लीन करना और किचन क्लीनिंग। दस बजे तक किचन का पूरा काम ख़त्म करके मुझे किचन से बाहर आ जाना होता है और ये तभी पॉसिबल है जब हर काम के लिए आप खुद को एक टाइम लिमिट दें। टेन टू इलेवन फिफ्टीन मैं क्लीनिंग पार्ट करती हूँ। फ्लोर क्लीनिंग का पूरा काम हाउस हेल्पर करती है और डस्टिंग मैं खुद करती हूँ। डस्टिंग के लिए कुछ पर्टिकुलर एरियाज़ मैं डिसाइड कर लेती हूँ और उन्हीं एरियाज़ को उस दिन क्लीन करती हूँ, प्लस एक वॉशरूम। वीकली क्लीनिंग भी मैं इसी आवर के अंदर फिनिश करती हूँ और उस, और उस दिन अपना डेली क्लीनिंग का कुछ पार्ट मैं स्किप कर देती हूँ। Eleven fifteen to twelve noon time होता है सेल्फ केयर का, तो मैं करती हूँ अपनी स्किन केयर और उसके बाद शावर लेती हूँ और गेट रेडी। डेली नहाने से पहले अगर दस मिनट अपने फेस की मसाज कर ली जाए या फिर अपने नेल्स को फाइल कर लिया जाए तो अपनी स्किन केयर के लिए कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। शावर लेके डेली तैयार हो जाना पॉजिटिविटी बढ़ाता है और आपको गुड फील करवाता है और इसी से हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ जाता है। उसके बाद अपने सैम्पल शेड्यूल में लिखिए आफ्टरनून रूटीन, जो होगी ट्वेल्व टू फाइव पी एम। मैं इस पूरे टाइम में ऑलमोस्ट फ्री होती हूँ। चलिए फ्री भी नहीं कह सकते क्योंकि मैं एक यूट्यूबर हूँ तो मुझे यूट्यूब का भी काफ़ी काम होता है। ट्वेल्व टू वन थर्टी जो भी मुझे यूट्यूब से रिलेटेड कोई काम करना होता है तो मैं उसे करती हूँ या, या फिर कोई बुक रीड करती हूँ। वन थर्टी शार्प होता है हमारा लंच टाइम जो चलता है दो बजे तक। उसके बाद सिर्फ पंद्रह मिनट लगते हैं मुझे डिशेस क्लीन करने के लिए और किचन क्लीन करने के लिए। किचन में क्लीन करने वाला उस टाइम ज़्यादा कुछ होता नहीं है क्योंकि सुबह ही सारी क्लीनिंग डन हो चुकी होती है। पंद्रह मिनट इन दोनों कामों के लिए काफ़ी हैं। टाइम फिक्स करने का मतलब ये कभी नहीं होता कि आपका एक मिनट भी इधर से उधर नहीं होगा। टाइम ऊपर नीचे ज़रूर होगा और बहुत बार होगा, लेकिन फिर भी टाइम को फॉलो करते रहने की कोशिश करते रहना आपको डिसिप्लिन बनाता है। उसके बाद सवा दो से लेके शाम के पाँच बजे तक आप कुछ भी कर सकते हैं जो आपका मन करे।
तो ये होता है मेरा मी टाइम। अगर मुझे ज़रूरत हो तो मैं इस टाइम एक घंटे का नैप ले लेती हूँ, लेकिन अगर ज़रूरत हो। डेली ये पॉसिबल नहीं हो पाता। दो बजे जैस्मिन की क्लास ख़त्म होती है और साढ़े तीन उदय की शुरू होती है, तो इस बीच दोनों बच्चे इस टाइम फ्री होते हैं, तो थोड़ा सा टाइम मैं इनके साथ स्पेंड करती हूँ। उसके बाद सोशल मीडिया है, आपके पास यूट्यूब है, मतलब काफ़ी कुछ होता है हमारे पास करने के लिए अपने मी टाइम में। अपने मी टाइम को अपने हिसाब से आपको कम या ज़्यादा करना पड़ सकता है, क्योंकि जो मॉम्स अपने बच्चों को स्टडीज़ में हेल्प करती हैं उनको ऐसा ही कोई टाइम अपने बच्चों को स्टडी में हेल्प करने के लिए चूज़ करना चाहिए। उसके बाद अगर हम बात करें इवनिंग रूटीन की, तो शाम को पाँच बजे से लेके छः बजे तक होता है टी और फैमिली टाइम। चाय बनाने, पीने और गप्पे मारने में एक घंटे का वक्त नहीं लगता है, but we need extra time. छः से साढ़े छः बजे मैं पौधों को पानी देती हूँ और जो कपड़े सूख चुके होते हैं उनको फोल्ड करने का काम भी इसी टाइम होता है। और ये काम मोस्ट ऑफ द टाइम मम्मा ही करते हैं। मैं सिर्फ दस मिनट लगाती हूँ कपड़ों को आयरन करने में। आयरन करना मुझे पसंद नहीं, तो दस मिनट के अंदर जितने हो गए बस ठीक है, बाकी अगले दिन पे जाएंगे। Six thirty to seven thirty dinner ready करना। हम लोग तो सालों से कुकिंग करते आ रहे हैं, तो हमें पता है कि एक घंटा एक मील को रेडी करने में बिल्कुल नहीं लगेगा। लंच हो या डिनर थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में रेडी हो जाता है। उसके बाद हम जाएंगे नाइट रूटीन पे। तो नाइट रूटीन को मैंने मेंशन किया है सेवन थर्टी ऑनवर्ड्स। तो seven thirty to eight thirty dinner time होता है। आजकल हम सभी लोग अपना डिनर बहुत जल्दी ले लेते हैं, तो मैक्सिमम टाइम आठ बजे तक अपना डिनर ख़त्म कर लेते हैं, लेकिन मैंने टाइम यहाँ पे मेंशन किया है सेवन थर्टी टू एट थर्टी। अगर बात करूँ मैं किचन क्लीनिंग और अगले दिन की मील प्रिपरेशन के लिए, तो मैंने उसको टाइम दिया है eight thirty to nine thirty. Nine thirty तक अपना किचन का पूरा पार्ट ख़त्म करके मैं बाहर आ जाती हूँ, क्योंकि डिशेस क्लीन करना, किचन क्लीन करना और अगले दिन के मील्स की प्रिपरेशन करना एक घंटे में आराम से हो जाता है। नाइन थर्टी टू इलेवन ये आपका फैमिली टाइम है, आप जो चाहे कर सकते हैं। और ये दिन का लास्ट वक्त अपने लिए, अपने टीथ को ब्रश करना, अपनी स्किन केयर करना। उसके बाद मैं अपनी to do list बनाती हूँ, अपना जर्नल लिखती हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने इमोशंस को, अपनी लाइफ को किसी और के साथ शेयर करना और किसी ऐसे के साथ शेयर करना जो आपकी किसी भी बात पे रिएक्ट ना करे। और उसके बाद एक्सप्रेस ग्रेटिट्यूड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके दिए हुए हर दिन का, उसकी दी हुई ज़िंदगी का रोज़ शुक्र करना। मैं जल्दी उठती हूँ तो ज़रूरी नहीं है कि रात को मुझे ग्यारह बजे ही सोना है। अगर मेरा ये सारा काम जल्दी ख़त्म हो जाता है और करने को कुछ है नहीं तो बिना वजह जागने का कोई मतलब नहीं, तो मैं बहुत जल्दी भी सो जाती हूँ। ये सैम्पल शेड्यूल तो मैंने अपने लाइफ की नीड्स और प्रायोरिटीज़ के हिसाब से बनाया है। ऐस-, ऐसा ही सैम्पल शेड्यूल आप खुद के लिए भी बना सकते हैं। इस शेड्यूल को भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप डाउनलोड कर सकते हैं। सिर्फ एक आइडिया है, चेंजेस आपको खुद करने पड़ेंगे, क्योंकि टाइम लिमिट के साथ ऐसा एक शेड्यूल अगर हमारे पास हो तो, तो डेली की to do list बनाना ईजी हो जाता है। तो चलिए फटाफट से देखते हैं कि मैं अपनी to do list कैसे बनाती हूँ। डेली हमें क्लीनिंग करनी है, कितने टाइम फ्रेम के अंदर करनी है पता चल गया। कुकिंग करनी है, कितने टाइम में करनी है वो भी समझ में आ गया।
लॉन्ड्री करेंगे, कब करेंगे, रोज़ करेंगे या ऑल्टरनेट डेज़ पे, वो भी हम डिसाइड करेंगे। कुछ होते हैं हमारे आउटवर्क्स, तो हम अपने शेड्यूल को चार पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। लेकिन अगर आप मेरी तरह हेल्थ कॉन्शियस हैं तो इसी काम को आप डिवाइड करेंगे फाइव पार्ट्स में, यानी कि cooking, cleaning, laundry, outworks and exercise. तो एक दिन पहले हम डिसाइड करेंगे कि कल ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में क्या बनेगा। कल मैं Weekly Meal Plan पे काम कर रही हूँ, वो भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर अगर डिसाइड हो जाए तो उसी हिसाब से हम रात को ही उसकी पूरी प्रिपरेशन करके सोएंगे। क्लीनिंग पार्ट में हम घर का कौन-कौन सा एरिया क्लीन करेंगे वो भी अपनी to do list में मेंशन करेंगे और सिर्फ उतना ही एरिया मेंशन करें जितना आप उस टाइम फ्रेम के अंदर कंप्लीट कर सकें। लॉन्ड्री में आपको क्या करना है, एक लोड लगाना है, दो लोड लगाना है, या सिर्फ उस दिन आयरनिंग करनी है, या सिर्फ फोल्डिंग करके क्लोजेट सेट करनी है, वो आप लॉन्ड्री कॉलम में मेंशन करेंगे। घर से बाहर जाके कोई काम आपको करना है, चाहे वो कितना भी छोटा काम क्यों नहीं है, जो भी चीज़ें आपको लेके आनी है वो आप आउटवर्क में मेंशन करेंगे। इसके बाद आता है आपका एक्सरसाइज कॉलम। मैं डेली अपनी एक्सरसाइज चेंज करती हूँ, मुझे कल क्या करना है, कितनी रेपिटेशंस लगानी है, कितने सेट्स लगाने हैं, सभी मैं एक दिन पहले लिख लेती हूँ। ये मैंने आपको एक रफली आइडिया दिया है कि आप चाहें तो इस तरह से अपनी to do list बनाना शुरू कर सकते हैं। कुकिंग, क्लीनिंग और लॉन्ड्री में क्या करना चाहिए, कैसे करना है, कब करना है, उसमें अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए तो दो वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेक कर सकते हैं। लिस्टिंग करते हुए मुझे काफ़ी टाइम हो गया, अब क्या, कब, कितने टाइम में ख़त्म करना है वो मुझे वैसे भी आइडिया रहता है, लेकिन फिर भी मैंने लिखना बंद नहीं किया क्योंकि ये मेरी एक हैबिट बन चुकी है। अच्छी हैबिट्स को ब्रेक करना अच्छी बात नहीं। I hope ये वीडियो आपको कुछ हद तक तो हेल्प करेगी। तो चलिए मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.